हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है DABIS KITCHEN में। आज हम बनाने जा रहे हैं Kachy keri ka achar। जैसा कि आप फ्रेंड्स देख रहे हैं कि मैंने इन्हें मार्केट में ही कटवा लिया है। अब मैं इन्हें घर ले जाकर पहले तो गीले कपड़े से साफ़ कर लूँगी, फिर एक साफ़ सूखे कपड़े से साफ़ करके इसमें हल्दी और नमक लगाकर ओवरनाइट रख दूँगी। आप भी अगर चाहते हैं कि आपका achar ख़राब ना हो तो आप भी इसी प्रोसेस को फॉलो कीजिए। यहाँ मैंने एक बड़ी कटोरी नमक डाला है और दो बड़े चम्मच Haldi powder डाल दिया है और इनको अच्छे से मिक्स करके ओवरनाइट रख दिया है। अब हम इन सभी कैरियों को एक एक कर कर थाली में या आप चाहें तो किसी चादर पर भी सुखा सकते हैं और इसको हम दो घंटे के लिए धूप में रख देंगे। ये देखिए इतना पानी निकला है इसके अंदर से और इससे ये हमारा achar ख़राब नहीं होगा। अब मैं इन्हें धूप में सुखा रही हूँ तकरीबन दो घंटे के लिए। जब तक ये हमारी केरियाँ अच्छी सूख रही हैं तब तक हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ हमने एक कढ़ाई गरम करी है और उसमें एक कटोरी के बराबर हम Souf डाल रहे हैं। Souf दो प्रकार की आती है और मोटी भी होती है, बारीक भी होती है, पर यहाँ हमने मोटी वाली Souf ली है। इसे हम हल्का हल्का रोस्ट कर रहे हैं और इसके बाद हम इसे मिक्सी जार में लेकर थोड़ा सा हमें इसे हल्का सा दरदरा पाउडर बना लेना है। और ये देखिए कुछ इस तरह से इसका पाउडर तैयार हो गया है। अब हम एक कटोरी Danamethi को ले लेंगे और इसे भी हम उसी कढ़ाई में सेक लेंगे हल्का हल्का। बिल्कुल ज़्यादा नहीं सेकना है, हमें इसको बिल्कुल हल्का सेकना है ताकि वैसे इसके अंदर जो मॉइस्चर होता है वो चला जाए। और उसके बाद हम इसे भी इसी तरह इसका दरदरा पाउडर बना लेंगे। कुछ इस तरह से ये देखिए हमारे मसाले हमारे सारे तैयार हो गए हैं। Souf पाउडर, Rai ki daal। Rai ki daal दो तरह की आती है जिसे हम पीली सरसों भी कहते हैं, और ये है Danamethi पाउडर। अब हमने नमक लिया है, नमक आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, सादा वाला नमक। और ये है लाल मिर्च पाउडर, Haldi powder, हींग और कलौंजी। कलौंजी को Fennel seeds भी कहा जाता है। कि हम सभी को इसमें मिक्स कर लेंगे। यहाँ हम नमक डाल रहे हैं। नमक एक कटोरी के बराबर लिया है और इसमें हम नमक थोड़ा ज़्यादा डालते हैं। और ये छोटी कटोरी अब हम Danamethi पाउडर डाल रहे हैं। ये सब आ, आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बता दूँगी कि ये मैंने कितने कितने ग्राम लिया है। और यहाँ ये Rai ki daal भी मैंने इसमें पूरी डाल दी है क्योंकि Rai ki daal से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और ये Souf पाउडर डाल देंगे हम इसमें।
Red chilli powder, red chilli जिसे तीखा पसंद होता है वो थोड़ा ज़्यादा डाल दें और जिसे तीखा कम पसंद हो थोड़ा कम डाल लें। हल्दी हम इसमें फिर से ऐड कर रहे हैं क्योंकि हम इस achar को साल भर प्रिजर्व करके रखने वाले हैं। ये हमने कलौंजी डाल देंगे इसमें कुछ इस तरह। अब हम आ, सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब तक हमारे मसाले अच्छे रेस्ट हो रहे हैं तब तक हम आ, सरसों का तेल गरम कर लेते हैं। यहाँ मैंने सरसों का तेल लिया है तकरीबन चार सौ ग्राम के बराबर और ये इसे हमें अच्छे से उबाल लेना है और उसके बाद इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। सभी मसाले हमने मिक्स करके अच्छे से ले लिए हैं और अब मैं इसमें देखिए हल्का हल्का तेल इसमें धीरे धीरे करके डालती जाऊंगी और मिक्स करती जाऊंगी। ये इस तरह से हमें सबको मिक्स कर लेना है। और सरसों का तेल अगर आप नहीं लेना चाहते तो आप मीठा तेल भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मसाले को हमें अच्छे से यूज़ करना है। जितना अच्छा मसाला होगा उतना ही हमारा achar स्वादिष्ट और टेस्टी बनेगा। ये देखिए कितना अच्छा मिक्स हो गया है बिल्कुल। अब हम इन्हें सबको एक जार में ले लेंगे और केरी और जब हम इसमें नमक वगैरह जो हमने मिलाया है वो भी अभी अपना पानी छोड़ेंगे और इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। और फिर उसके बाद हमें इसमें हमें तेल थोड़ा अच्छा डालना है क्योंकि हम कोई विनेगर यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो आप इस तेल से ही हम इसको प्रिजर्व करके रखते हैं। आप भी इसी तरह प्रोसेस को फॉलो कीजिए और हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमें इसी तरह सपोर्ट करते रहें। Thank you for watching.